गाइस, क्या आप हर तरह का डाइट ट्राई करके थक चुके हो but still struggling to achieve your good health? क्या आप ये जानते हो हमें से ज़्यादातर लोगों में क्रॉनिक डिसीजेस डेवलप होने के चांसेस बढ़ जाते हैं जब अपना एज 40 क्रॉस करता है? क्या आप ये भी जानते हो गाइस, ज़्यादातर केसेस में ये पाया गया है कि एक अच्छा nutrition, एक अच्छा lifestyle फॉलो करके आप अपने क्रॉनिक डिसीजेस को भी रिवर्स कर सकते हो। तो गाइस, इस वीडियो में इस टॉपिक पे थोड़ा डीप जाते हैं and I will be sharing the truth about nutrition and what actually works. वो कौन को कौन सा ईटिंग पैटर्न है जो आप फॉलो कर सकते हो फॉर लॉन्गर टाइम, जिससे आपको मदद मिल सकती है हेल्दियर, फिटर और फुलर लाइफ जीने में। Hi guys, this is Sanjeev Kaliwala. I am the founder of the Natural Lifestyle Hub and on a mission to help at least 100,000 men and women above 40 to achieve their fitness, to achieve their good health, to achieve their longevity by using all natural techniques. So guys, without wasting time, let's do the video. Guys, आज के वीडियो में जो सच्चाई या facts मैं शेयर करने वाला हूँ nutrition के बारे में, it's not going to help only the person who is in his 20 years of age, बल्कि ये उनकी भी मदद कर सकता है जो 40 या अबोव 40 इयर्स ऑफ एज के है या जो किसी ना किसी, अ, क्रॉनिक डिसीजेस के शिकार है। क्योंकि गाइस, nutrition एक यूनिवर्सल फार्मूला नहीं है या तो एक सेट ऑफ रूल्स नहीं है जो हर किसी को सेम फॉलो करना है, because everyone's body is different, everyone body's requirement is different. खासकर आप 40 इयर्स ऑफ एज जब क्रॉस करते हो, आपके बॉडी में सर्टन चेंजेस होते हैं, जैसे आपका metabolism स्लो हो जाता है, आपका डाइजेस्टिव सिस्टम स्लो हो जाता है, आपके hormones लेवल्स में बहुत सारे चेंजेस होने लगते हैं। इसलिए इस सब वजहों से आपको थोड़ा ज़्यादा कॉन्शियस रहना पड़ता है guys on what you are eating after crossing the 40 years of age. और हमें से ज़्यादातर लोग जब nutrition की बात होती है तो दिमाग में सिर्फ, अ, कैलोरीज कट करना या कोई फैंसी डाइट फॉलो करना या कोई फैट डाइट फॉलो करना, ऐसी चीज़ें घूमती रहती है गाइस। बट एक्चुअल में सच्चाई इसके विपरीत होती है। You have to tailor your nutrition and diet plan as per your body's requirement. तो थोड़ा डीप जाते हैं इस, अ, वीडियो में इसके बारे में। Let me share my screen और मैं बताऊंगा what are the steps you have to take. So इसमें सबसे पहला है गाइस, जैसे मैंने कहा है, Understanding Your Body. और after, after 40 years of age क्या-क्या कॉम्प्लिकेशंस हो सकते हैं, आपका metabolism, आपका digestive. First thing you have to understand your body's needs and requirement और उसकी एबिलिटी के हिसाब से you have to plan your nutrition. Second fact जो ज़्यादातर लोगों को कहा गया है या तो ज़्यादातर लोग अभी भी कंफ्यूजन में है, क्या कार्बोहाइड्रेट्स या and fats are good for us. तो अगर आप सोचते हो carbohydrates and fats are not good for you, then I can say आपको सिर्फ आधी सच्चाई का इंफॉर्मेशन है। तो एक्चुअल में पूरी सच्चाई ये है गाइस कि पूरे carbs आपके लिए बैड नहीं होते हैं और सब fats आपके लिए बैड नहीं होते हैं guys. There are basically two types of carbohydrates, simple carbohydrates and complex carbohydrates, and there are two types of fats, good fats and bad fats. तो सिंपल कार्बोहाइड्रेट्स हमें कहाँ से मिलते हैं ऐसा गाइस? चीनी से, मैदे से, वाइट पोटैटो से और ज़्यादातर रिफाइंड फूड से, रेडीमेड फूड से, जो इमीडिएटली डाइजेस्ट होकर आपके इंसुलिन को स्पाइक करते हैं। वहीं पे जो complex कार्बोहाइड्रेट्स होते हैं वो मिलते हैं आपको होल ग्रेन से, फ्रूट्स से, वेजिटेबल्स से एंड स्वीट पोटैटो से, जो स्लोली डाइजेस्ट होके आपके इंसुलिन को भी स्पाइक नहीं करते हैं और आपको लॉन्गर टाइम के लिए फुल रखते हैं। तो you have to minimize your simple carbohydrates or cut down your simple carbohydrates, and you can take your complex carbohydrates as per your body's requirement. उसी सेम तरीके में there are good fats and bad fats. Bad fats वो होते हैं गाइस जो रिफाइंड ऑयल्स होते हैं, जो ओमेगा सिक्स में रिच होते हैं, और जो सैचुरेटेड फैट होते हैं जो रेडीमेड फूड्स में अवेलेबल होते हैं। और गुड फैट जैसे example olive oils, avocados, nuts, seeds, ये आपकी मदद कर सकते हैं हेल्दी रहने में, आपको हा-, आपके हार्ट को हेल्दी रखने में, आपके फूड को अच्छे से डाइजेस्ट होने में, and to live fitter and fuller for longer time. So you can include, uh, good fats and you can minimize or exclude your bad fats. तो आपको ये जानना ज़रूरी है guys, once you are above 40 years of age, like, uh, what are good carbohydrates and what are bad carbohydrates and what are good fats and what are bad car-, bad fats. So this was second point. And coming to third point, ज़्यादातर लोग अपने मैक्रो न्यूट्रिएंट्स पे ध्यान देते हैं। जब nutrition की बात आती है वो सिर्फ, uh, प्रोटीन्स, कार्बोहाइड्रेट्स, Fats, ये तीन मैक्रो न्यूट्रिएंट्स पे ही ध्यान देते रहते हैं और मिस करते हैं अपने माइक्रो न्यूट्रिएंट्स, जो एक इम्पॉर्टेंट, एक की रोल प्ले करते हैं आपको कम्प्लीटली हेल्दी रखने में। और माइक्रो न्यूट्रिएंट्स क्या होते हैं, जैसे आपके vitamins हो गए, आपके minerals हो गए, स्पेसिफिकली विटामिन डी और आपका मैग्नीशियम, आपका कैल्शियम, क्योंकि विटामिन डी आपके हेल्प करता है आपके कैल्शियम को अब्जॉर्ब करके आपके बोन को स्ट्रांग रखने में, आपके metabolism को हाई रखने में। अगर आपको इसके बारे में थोड़ा डाउट है तो I will be sharing my, uh, video link in my description, जिस जहाँ पे मैंने डिटेल वीडियो बनाया है विटामिन डी के बारे में, आप वीडियो देख सकते हो और you can know the benefits of vitamin D. और जो बाकी जो minerals होते हैं जैसे मैग्नीशियम, जिंक, जो अपना अपना रोल प्ले करते हैं आपको हेल्दी रखने में। If you include micronutrients also along with your macronutrients, obviously it will be helpful for you to stay healthier and fuller for a longer time. And not ignoring omega three fats is will also play a key role, क्योंकि ओमेगा थ्री फैट इसके बहुत सारे बेनिफिट्स होते हैं आपके हेल्दी रखने में गए, जैसे ये आपके हार्ट को हेल्दी रखता है mainly, and it will also help to make your bones and joints stay stronger. Coming to fourth point, incorporating intermittent fasting in your routine. तो इंटरमिटेंट फास्टिंग ज़्यादातर लोग सोचते हैं इंटरमिटेंट फास्टिंग सिर्फ आपके वेट लॉस को या फैट लॉस में हेल्प होता है, बट गाइस इसके टन्स ऑफ बेनिफिट्स होते हैं आपको हेल्दी रखने में। अगर इसको सही तरीके से किया गया है, अगर आपको कोई मेडिकल कंडीशन नहीं है, आप अगर आप कोई मेडिकेशन पे नहीं हो, तो you can incorporate intermittent fasting in your routine, जिसके बहुत सारे बेनिफिट्स होते हैं। Let me share few benefits of intermittent fasting. ये आपके इंसुलिन को रेगुलेट करता है, आपके मेंटल फोकस को इम्प्रूव करता है, आपको आपके बॉडी को डिटॉक्सीफाई होने में हेल्प हो करता है, आपके muscles बिल्ड करने में, आपका अगर आपका गोल muscles बिल्ड करना है तो, and it will also helps to boost your digestion obviously. And there are so many other benefits you can achieve by just incorporating intermittent fasting in your routine. And fifth factor of nutrition is guys, tailoring your nutrition as per your needs. जैसे मैंने पहले ही बताया है, nutrition is not a universal formula और not a set of rules जो हर कोई एक ही तरह का फॉलो करना है। You have to tailor your diet, you have to modify your diet as per your body's requirement, as per your age. तो ये कैसे कर सकते हो guys? Let me share my screen again. So you can, uh, you can focus on your macronutrient, balance the plate. So instead of, uh, हमेशा कोई फैट डाइट, कोई फैंसी डाइट के पीछे जाने से अच्छा है always try to take balance plate with appropriate macronutrients and micronutrients and focus on nutrient dense food. जैसे मैंने बताया, complex carbohydrates, good fats, vitamins and mineral rich foods and protein rich foods as per your body's requirement. So by focusing on these areas, you can tailor your diet as per your body's requirement, which will help you to be healthier and fitter and fuller for longer time. So guys, summarizing everything, first thing, understand your body and, uh, ये आपको ध्यान में रखना है कि nutrition is not a universal formula जो हर किसी को एक ही तरह का फॉलो करना है। Second thing, all carbohydrates and all fats are not bad. You have to focus on complex carbohydrates and good fats. Third thing, don't focus only on macronutrients. आप, आप माइक्रोन्यूट्रिएंट्स भी इंक्लूड करिए अपने डाइट में, अपने nutrition में, जिससे कि आप, uh, हेल्दियर बने रहे for longer time. And fourth point, incorporating intermittent fasting because it has tons of benefits and you will, uh, experience once you incorporate it in your daily routine. And, uh, fifth point guys, everyone has like different needs, so better to tailor your nutrition as per your body's requirement. So guys, this was a short explanation about the truth of nutrition and, uh, actually what works. So hope you got an idea and in and some information out of this, uh, video. So guys, please comment kariye in comment box the big with the biggest takeaways from this video. And उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगा होगा, और इन्फॉर्मेटिव लगा है तो प्लीज़ लाइक करिए और शेयर करना मत भूलिए guys, uh, with such people who has still confusion about, uh, which diet or what nutrition actually works. And please don't forget to subscribe to my channel and hit the bell icon for more informative videos like this in future. So guys, this is Sanjeev Kaliwala signing off. See you in the next video. Till the time, stay healthy, stay fit, stay natural. Bye.